हेलो दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है शरण कुमार, आप लोग देख रहे हैं Indian Jugad Tech. दोस्तों आप लोग को पता है रियलमी अपना नया सब ब्रांड यहां पर लेकर आने वाला है, जो कि यहां पर डीजो होने वाला है। इसका अनाउंसमेंट काफी दिन पहले ही यहां पर कर दिया गया था, जिसके तहत इंडिया में दो नए feature phone लॉन्च किए जाने वाले हैं, जो कि dizo star 300 और dizo star 500 होने वाले हैं। तो ये दो नए feature phone लॉन्च किए जाएंगे। तो इनकी कीमत तो जो है यहाँ पर आज जो है कीमत वगैरह सब कुछ यहाँ पर लीक हो चुका है जी दोस्तों। इनके जो सभी Specifications हैं, साथ में इनकी जो पिक्चर्स हैं, साथ में सब कुछ जो सारी चीज़ें वो लीक हो चुकी है। तो आज के इस वीडियो में आपको dizo star 300 और dizo star 500 के बारे में पूरी डिटेल में बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो।
आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, नीचे जो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन आ रहा है उसको आप प्रेस कीजिए और जो साइड में बेल आइकन आता है उस पर जो है आप क्लिक कीजिए और बाद में आप जो है ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कीजिए ताकि आप पाएँ लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले Indian Jugad Tech पर।
तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग को पता है इंडिया के अंदर सबसे ज्यादा जो सेल हो रहा है feature phone, वो Jio का feature phone सेल हो रहा है। अभी तक कोई भी कंपनी जो है Jio के feature phone को टक्कर नहीं दे पा रही, क्योंकि वहां पर आपको काफी ज्यादा फीचर्स देखने को मिल रहे हैं। जैसे कि जो स्मार्टफोन में फीचर्स मिलते हैं, यूट्यूब वाला फीचर हो गया, व्हाट्सएप वाला हो गया, Jio सिने, जो Jio सिनेमा हुआ, Jio टीवी हुआ, यानी कि मल्टीमीडिया फीचर्स बहुत ज़्यादा वहां पर आपको मिल जाते हैं। साथ में जो प्लान है वो भी आपको काफ़ी सस्ते देखने को मिल जाते हैं। लेकिन अब रियलमी भी जो है feature phone मार्केट में आने जा रहा है डीजो ब्रांड के तहत, वो दो नए feature phone लॉन्च करने जा रहे हैं। लेकिन दोस्तों यहां पर एक बात मैं सबसे पहले यही आपको बता देता हूं कि ये जो feature phone होने वाले हैं, दोनों feature phone, दोनों feature phone यहां पर टू जी feature phone होने वाले हैं। यहां पर आपको फोर जी का या फोर जी वोल्टी का या थ्री जी का सपोर्ट देखने को नहीं मिलेगा। तो सबसे बड़ी कमी यही यहां पर रह जाती है। उसके बाद में आज इनकी जो सारी जो डिटेल Specifications है वो यहां पर लीक हो चुकी हैं। तो सबसे पहले हम dizo star 500 के बारे में यहाँ पर बात करते हैं। तो dizo star 500 में जो आपको डिस्प्ले मिलेगा वो 2.8 इंच की जो है डिस्प्ले यहाँ पर देखने को मिलेगी और डीजो के द्वारा बताया जा रहा है कि ये बड़ी डिस्प्ले होने वाली है। इसके अलावा यहाँ पर आपको जो कॉन्टैक्ट लिस्ट है उसमें आप जो है करीबन जो है 1000 जो अपने कॉन्टैक्ट्स हैं, यानी कि जो फ़ोन नंबर्स है वो सेव कर सकते हैं। साथ में आप जो है यहाँ पर 200 एसएमएस तक जो है यहाँ पर सेव कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपको 5 लोकल लैंग्वेज जो इंडियन लैंग्वेज है उनका सपोर्ट देखने को मिलेगा, जिसमें इंग्लिश, हिंदी, उसके अलावा तमिल, गुजराती और तेलुगु का फिलहाल सपोर्ट बताया जा रहा है। इन 5 लैंग्वेज का सपोर्ट आपको देखने को मिलेगा। एफएम रेडियो का सपोर्ट यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। एम पी थ्री प्लेयर आपको मिल जाएगा। उन्नीस सौ एम एच की बैटरी होने वाली है। जी दोस्तों, इस feature phone में आपको उन्नीस सौ एम एच की बैटरी देखने को मिलेगी। स्ट्रिप टॉर्च यहाँ पर दिया गया है, प्रीमियम डिजाइन यहाँ पर बताया गया है। डिजाइन आप लोग अपनी स्क्रीन पर यहाँ पर देख सकते हैं। और रियर में आपको 0.3 मेगापिक्सल का जो कैमरा है वो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो ये फीचर्स यहाँ पर आपको देखने को मिल रहे हैं। रैम और रोम की बात करें तो आपको बत्तीस एम बी की रैम मिल रही है, बत्तीस एम बी का ही आपको रोम यहाँ पर देखने को मिल रहा है।
और आप जो है यहाँ पर सिक्सटी फोर जीबी तक का अपना एसडी कार्ड लगा सकते हैं। डुअल सिम का यहाँ पर सपोर्ट मिलेगा, जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया, डुअल सिम का तो सपोर्ट यहाँ पर मिल रहा है, लेकिन आपको फोर जी का सपोर्ट यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो ये एक feature phone होने वाला है, सिर्फ ये एक feature phone होने वाला है जो कि तीन कलर वेरिएंट में उपलब्ध होगा, ब्लैक, सिल्वर एंड ग्रीन। जी हाँ दोस्तों, ये तीन कलर वेरिएंट में उपलब्ध होने वाला है। फिलहाल यहाँ पर जो सेकंड स्मार्टफोन होने वाला है उसके बारे में हम बात कर लेते हैं, जो कि dizo star 300 होने वाला है। तो dizo star 300 में जो आपको यहाँ पर Specifications देखने को मिल रही है वो लगभग सेम देखने को मिल रही है, लेकिन उसका जो डिजाइन है वो कुछ यहाँ पर चेंज किया गया है। और वहां पर आपको जो डिस्प्ले देखने को मिल रहा है वो सिर्फ 1.77 इंच का डिस्प्ले देखने को मिल रहा है। जी हाँ दोस्तों, 1.77 इंच का डिस्प्ले यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। और वही फ़ोन बुक वगैरह, एसएमएस बुक वगैरह वो जो है वो सारी चीज़ें उतनी ही आप लोग सेव कर पाओगे। इसके अलावा यहाँ पर आपको जो कैमरा है वो वीजीए कैमरा होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, वहाँ पर आपको जो कैमरा मिल रहा था वो 0.3 मेगापिक्सल का मिल रहा था, लेकिन यहाँ पर आपको वीजीए कैमरा मिल रहा है। दोनों में इतना ज़्यादा डिफरेंस तो नहीं होने वाला है। बिल्ट इन टॉर्च यहाँ पर आपको बताई जा रही है, एफएम रेडियो, एमपी3 प्लेयर और प्रीमियम डिजाइन यहाँ पर बताया गया है। तो यहाँ पर बैटरी जो होने वाली है dizo star 300 में जो बैटरी होने वाली है वो बड़ी होने वाली है। यहाँ पर जो बैटरी आपको देखने को मिलेगी वो 2500 एमएच की बैटरी देखने को मिलेगी। इसका डिजाइन आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये फ्रंट में यहाँ पर कुछ इस तरह से होने वाला है, काफ़ी छोटी जो है स्क्रीन यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी और यहाँ पर बैटरी काफ़ी बड़ी आपको देखने को मिल रही है। दोनों ही यहाँ पर देखिए, दोनों जो है काफ़ी अच्छे लग रहे हैं रियर पैनल से, लेकिन अगर हम dizo star 300 की बात करें तो फ्रंट से देखने पर इतना अच्छा ये feature phone नहीं लग रहा है। फिलहाल यहाँ पर बात कर लेते हैं कि इनकी कीमत कितनी होने वाली है। तो इनकी जो एमआरपी होने वाली है दोस्तों वो यहाँ पर मैं आप लोग को बता देता हूँ। तो यहाँ पर जो एमआरपी फिलहाल लीक हुई है dizo star 500 की जो एमआरपी वो मैं आप लोग को बता देता हूँ, उन्नीस सौ निन्यानवे रुपये इसकी एमआरपी होने वाली है। लेकिन इसे जो यहाँ पर सेल किया जाएगा इंडिया के अंदर वो सत्रह सौ निन्यानवे रुपये में सेल किया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, अट्ठारह सौ रुपये में ये feature phone two G feature phone आपको मिलेगा। बात करें dizo star 300 की तो उसकी जो कीमत होने वाली है वो होने वाली है, एमआरपी जो होने वाली है वो चौदह सौ निन्यानवे रुपये होने वाली है। लेकिन इसका जो सेलिंग प्राइस होगा दोस्तों वो होने वाला है बारह सौ निन्यानवे रुपये, यानी कि तेरह सौ रुपये। तो दोनों ही टू जी feature phone होने वाले हैं। और टू जी feature phone अगर आप इतने महंगे खरीदेंगे, यानी कि अट्ठारह सौ रुपये का खरीद रहे हैं या तेरह सौ रुपये का आप खरीद रहे हैं, तो उससे अच्छा तो आप जो है एक साल के लिए Jio का फ़ोन ही क्यों ना ले। वहाँ पर आपको एक साल के लिए सारी सर्विसेज फ्री मिल रही है। फ़ोन भी अब आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है, हैंग वगैरह भी ये नया वाला फ़ोन नहीं होता है। तो टू जी feature phone में आप क्या कर पाएंगे, ऐसे टू जी feature phone तो फिलहाल चार सौ या पाँच सौ रुपये में भी फिलहाल आप लोगों को मिल रहे हैं। तो दोस्तों मुझे तो यहाँ पर इनकी कीमत बहुत ज़्यादा लग रही है, लेकिन हाँ रियलमी कुछ नया लेकर आ रहा है, लेकिन मेरे हिसाब से तो इतना सक्सेसफुल ये नहीं होने वाला है। अगर फोर जी feature phone ये लेकर आते और नए नए फीचर्स के साथ में जिस तरह काईओएस में फीचर्स प्रोवाइड किए जा रहे हैं तो इस तरह से लेकर आते तो उस तरह से मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा होता है। लेकिन लेकिन ये यहाँ पर simple two G feature phone होने वाले हैं जो आप करीबन दो हज़ार आठ नौ में यूज़ कर रहे थे, वैसे ही feature phone Dizo ब्रांड के इंडिया में अब आपको देखने को मिलेंगे। कीमत मैंने आप लोग को बताई। आपका क्या ओपिनियन है कि डीजो को ये दोनों feature phone इंडिया में जो है किस प्राइस में लेकर आने चाहिए और क्यों ये लेकर आ रहा है DIZO, वो आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। आशा करता हूँ आज का वीडियो आप लोग को पसंद आएगा, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद दोस्तों आज का वीडियो देखने के लिए।